जय माँ भगवती। आप सभी पर Maa Shailputri की कृपा सदा बनी रहे। माँ भगवती के प्रथम स्वरूप Maa Shailputri की पूजा के साथ ही नवरात्रि व्रत प्रारंभ हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे Maa Shailputri की पूजा कैसे की जाती है, कौन सा भोग माँ को अर्पित किया जाता है और माँ का प्रिय रंग कौन सा है। Maa Shailputri की पूजा विधि के साथ ही आज आप सुनेंगे माँ दुर्गा के 108 नाम भी। जो भी भक्त सच्चे मन से नवरात्रि के दिनों में माँ दुर्गा के इन 108 नामों का जाप करता है, उनकी सारी मनोकामनाएं माँ दुर्गा की कृपा से पूर्ण हो जाती हैं। माँ के इस रूप की सवारी बैल है और उनके दाएं हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल का पुष्प शोभायमान रहता है। Maa Shailputri की पूजा करने से कुंवारी कन्याओं को मनचाहे पति की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि पूर्व जन्म में शैलपुत्री माँ का नाम सती था। देवी सती के पिता दक्ष प्रजापति ने यज्ञ में भगवान शिव का अपमान किया था, जिससे नाराज होकर देवी सती ने खुद को यज्ञ की अग्नि में भस्म कर लिया था और उसके बाद फिर अगले जन्म में देवी सती ने पर्वतराज हिमालय के घर पर कन्या के रूप में जन्म लिया। तभी से माँ दुर्गा शैलपुत्री कहलाई। कहते हैं कि माँ दुर्गा के इस रूप की पूजा करने से वैवाहिक जीवन में खुशहाली बढ़ती है। Maa Shailputri की पूजा करने के लिए आपको सफ़ेद वस्त्र धारण करने चाहिए, क्योंकि माँ का प्रिय रंग सफ़ेद है। वैसे आज के दिन आप Maa Shailputri को लाल या गुलाबी रंग के पुष्प भी अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि सभी नवदुर्गाओं को लाल रंग अति प्रिय होता है। पूजा करने के लिए सबसे पहले मंदिर की साफ सफाई करके मंदिर में गंगा जल छिड़क कर अलग से एक चौकी की स्थापना करके आपको उसके ऊपर लाल या सफ़ेद रंग का वस्त्र बिछाना चाहिए। फिर भगवान गणेश जी की मूर्ति को सबसे पहले और उसके बाद माँ दुर्गा की प्रतिमा या तस्वीर की स्थापना करनी चाहिए। ध्यान रखें कि भगवान गणेश या फिर माता दुर्गा की प्रतिमाओं को विराजित करने के लिए आप उनके नीचे आसन जरूर दें। आप पुष्प का या फिर अक्षत का आसन लगा सकते हैं। अब सबसे पहले प्रथम पूजनीय भगवान गणेश जी को स्नान कराकर या तस्वीर है तो गंगा जल का छींटा लगाकर उन्हें वस्त्र जनेऊ अर्पित करें, फिर उन्हें तिलक लगाएं, पुष्प अर्पित करें। फिर माँ दुर्गा को स्नान कराएं। तस्वीर है तो गंगा जल का छींटा अर्पित करें, फिर माँ को वस्त्र अर्पित करें, लहंगा चुनरी अर्पित करें, उन्हें तिलक लगाएं, श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें, घी का एक दीपक जलाएं। यदि आप कलश की स्थापना कर रहे हैं तो कलश की स्थापना भी इस दिन करनी चाहिए। अखंड ज्योत यदि आप जलाना चाहते हैं तो कितने दिन तक आप अखंड ज्योत जलाना चाहते हैं, इसका भी संकल्प आपको लेना चाहिए। शैलपुत्री माता की पूजा में आपको ज़्यादा समय इसलिए लगता है क्योंकि ये पहले दिन की पूजा होती है और आपको बहुत सारे नियमों का पालन इस दिन करना होता है। कुछ बातें ऐसी हैं जिनका विशेष रूप से ध्यान आज के दिन रखना होता है।
जो लोग नवरात्रि के पूरे उपवास रखना चाहते हैं वो इन उपवासों को किस प्रकार से रखना चाहते हैं, जलाहार या फलाहार ग्रहण करके या एक समय भोजन करके, क्योंकि जिनकी सामर्थ्य पूरे दिन उपवास करने की नहीं है वे रात को शाम की पूजा करने के बाद एक समय शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण कर सकते हैं। बाकी श्रद्धालु अपनी अपनी शारीरिक क्षमता के अनुसार इन व्रतों को पूरी तरह से फलाहार ग्रहण करके भी कर सकते हैं। फलाहार आपको किस प्रकार का लेना है, कुछ लोग सेंधा नमक का सेवन भी इन दिनों करते हैं, कुछ लोग केवल मीठा फलाहार ही करते हैं। तो जैसे भी नियमों का पालन आप करना चाहते हो उसका संकल्प आप जरूर लें। अखंड ज्योत यदि आप नहीं जलाना चाहते हैं पूरे 9 दिन तक और केवल 24 घंटे के लिए जलाना चाहते हो तो आप इस बात का भी संकल्प ले सकते हैं। संकल्प लेना इसलिए ज़रूरी होता है कि जब संकल्प लेकर कोई पूजा की जाती है तो आपकी कोई अभीष्ट मनोकामना है तो उसकी पूर्ति में बहुत आसानी हो जाती है, ऐसी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। जो लोग किसी कारण से कलश की स्थापना नहीं कर सकते हैं वो बिना कलश स्थापना के भी नवदुर्गाओं की पूजा 9 दिन तक कर सकते हैं। अखंड ज्योत नहीं जलाना चाहते तो आप साधारण दीपक भी सुबह और शाम जला सकते हैं। माँ को एक एक पूजन सामग्री जो भी आप अर्पित करते हैं उसमें माँ दुर्गा का ध्यान करते हुए ही सामग्री अर्पित करें, मंत्रों का जाप करें, श्री दुर्गा सप्तशती का पाठ करें और फिर व्रत की कथा पढ़ें और सुनें। सबसे अंत में श्री दुर्गा चालीसा का पाठ करें और आरती करके फिर माँ को लौंग, पान, सुपारी, इलायची का भोग जरूर लगाएं। Maa Shailputri को आज के दिन सफ़ेद रंग की वस्तुओं का भोग लगाना शुभ रहता है, जैसे कि आप बतासे या शक्कर का भोग भी लगा सकते हैं। इसके अलावा मौसमी फलों का भी भोग माता को आप लगा सकते हैं। भोग लगाने के बाद सबसे अंत में जो भी भोग होता है उसे प्रसाद रूप में परिवार के सभी सदस्यों में जरूर बांटना चाहिए और हाथ जोड़कर पूजा पाठ में हुई गलती के लिए क्षमा याचना भी सच्चे मन से करनी चाहिए। अब जानिए Maa Shailputri के पूजन मंत्र और आरती के बारे में।
Maa Shailputri की पूजा का मंत्र ओम देवी शैलपुत्रे नमः। प्रार्थना वंदे वांछित लाभाय चंद्रार्धकृत शेखराम वृषारूढ़ां शूलधरां शैलपुत्रीं यशस्विनीं। स्तुति मंत्र या देवी सर्वभूतेषु maa Shailputri रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
अब सुनिए माँ दुर्गा के 108 नाम।
ॐ उमायै नमः, ॐ श्रेये नमः, ॐ भारत्यै नमः, ॐ भद्रायै नमः, ॐ शर्वाण्यै नमः, ॐ विजयायै नमः, ॐ जयायै नमः, ॐ वाण्यै नमः, ॐ सर्वगतायै नमः, ॐ गौर्यै नमः, ॐ वराह्यै नमः, ॐ कमलप्रियाय नमः। ॐ सरस्वत्यै नमः। ॐ कमलाय नमः। ॐ मायायै नमः। ॐ मातङ्ग्यै नमः। ॐ अपराय नमः। ॐ अजाय नमः। ॐ शाकम्भर्यै नमः। ॐ शिवाय नमः। ॐ चण्डये नमः। ॐ कुण्डल्यै नमः। ॐ वैष्णव्यै नमः। ॐ क्रियायै नमः। ॐ ऐन्द्रिये नमः। ॐ मधुमत्यै नमः। ॐ गिरिजायै नमः। ॐ सुभगाय नमः। ॐ अम्बिकायै नमः। ॐ तारायै नमः। ॐ पद्मावत्यै नमः। ॐ हंसाय नमः। ॐ पद्मनाभसहोदर्यै नमः। ॐ अपर्णाय नमः। ॐ ललिताय नमः। ॐ धात्रे नमः। ॐ कुमार्यै नमः। ॐ शिखवाहिन्यै नमः। ॐ शाम्भव्यै नमः। ॐ सुमुख्यै नमः। ॐ मैत्रेयै नमः। ॐ त्रिनेत्राय नमः। ॐ विश्वरूपिण्यै नमः। ॐ आर्यायै नमः। ॐ मृणान्यै नमः। ॐ हिंकार्यै नमः। ॐ क्रोधिन्यै नमः। ॐ सुदिनाय नमः। ॐ अचलाय नमः। ॐ सूक्ष्माय नमः। ॐ परात्पराय नमः। ॐ शोभाय नमः। ॐ सर्ववर्णाय नमः। ॐ हरप्रियाय नमः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। ॐ महासिद्धये नमः। ॐ स्वधाय नमः। ॐ स्वाहाय नमः। ॐ मनोन्मन्ये नमः। ॐ त्रिलोकपालिन्यै नमः। ॐ उद्भूताय नमः। ॐ त्रिसन्ध्याय नमः। ॐ त्रिपुरान्तक्यै नमः। ॐ त्रिशक्त्यै नमः। ॐ त्रिपदाय नमः। ॐ दुर्गाय नमः। ॐ ब्राह्म्यै नमः। ॐ त्रिलोकवासिन्यै नमः। ॐ पुष्कराय नमः। ॐ अत्रिसुताय नमः। ॐ गूढाय नमः। ॐ त्रिवर्णाय नमः।
ॐ त्रिस्वराय नमः। ॐ त्रिगुणाय नमः। ॐ निर्गुणाय नमः। ॐ सत्याय नमः। ॐ निर्विकल्पाय नमः। ॐ निरञ्जन्यै नमः। ॐ ज्वालिन्यै नमः। ॐ मालिन्यै नमः। ॐ चर्चायै नमः। ॐ क्रव्यादोपनिबर्हिण्यै नमः। ॐ कामाक्ष्यै नमः। ॐ कामिन्यै नमः। ॐ कान्तायै नमः। ॐ कामदायै नमः। ॐ कलहंसिन्यै नमः। ॐ सलज्जायै नमः। ॐ कुलजायै नमः। ॐ प्राज्ञै नमः। ॐ प्रभायै नमः। ॐ मदनसुन्दर्यै नमः। ॐ वागीश्वर्यै नमः। ॐ विशालाक्ष्यै नमः। ॐ सुमङ्गल्यै नमः। ॐ काल्यै नमः। ॐ महेश्वर्यै नमः। ॐ चण्ड्यै नमः। ॐ भैरव्यै नमः। ॐ भुवनेश्वर्यै नमः। ॐ नित्यायै नमः। ॐ सानन्दविभवाय नमः। ॐ सत्यज्ञानाय नमः। ॐ तमोपहाय नमः। ॐ महेश्वर्यप्रियङ्कर्यै नमः। ॐ महात्रिपुरसुन्दर्यै नमः। ॐ दुर्गा परमेश्वर्यै नमः। ॐ दुर्गायै नमः।
अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल पर आज आप Maa Shailputri ki katha भी जरूर सुनिएगा।